हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो आज मैं बनाऊंगी ट्रेवल बैग। तो नीचे अस्तर, बीच में फोम और ऊपर सीमेंट फैब्रिक को रखते हुए पिनअप कर ली हूँ और इसे मैं क्विल्ट कर लूँगी दोनों तरफ से। तो देखिए क्विल्ट कर ली। अब इसके बाद मैं जो भी एक्स्ट्रा है उसे मैं कट कर लूँगी। तो देखिए कट भी हो चुका है। अब इसका मेज़रमेंट मैं आपको दिखाती हूँ। तो लंबाई है 39.5 इंच और चौड़ाई है 15 इंच। अब इस पार्ट को मैं 4 पार्ट में डिवाइड करूँगी। तो 9.75 10 इंच का 4 पार्ट बनेगा। तो देखिए 9.75 इंच पे मैं लाइन ड्रॉ कर ली हूँ। इसी तरह से 2 और लाइन ड्रॉ करूँगी 9.75 10 इंच पे। तो 4 पार्ट में डिवाइड हो चुका है। अब देखिए मैं फिर से नीचे आऊँगी और यहाँ से साइड से मैं 2-2 इंच लूँगी। 2 इंच पे मार्क लगाने के बाद इस पे लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब कॉर्नर पे 1 इंच का मार्क लगा लीजिए और इसे मार्क लगाने के बाद इसे राउंड शेप दे दीजिए और राउंड शेप देने के बाद इसे कट कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कट कर लूँगी और कट करने के बाद मैं इसी के मेज़रमेंट से मैं जीप लूँगी और जीप को 2 भाग में मैं डिवाइड कर लूँगी और सीधी साइड अंदर को रखते हुए मैं इसमें पिन अप कर लूँगी और पिन अप करने के बाद इसे मैं स्टिच कर लूँगी। तो दोनों को इसी तरह से मैं स्टिच करूँगी और टॉप स्टिच भी कर लेना है। टॉप स्टिच करने के बाद मैं 2 रनर लूँगी और एक एक रनर को दोनों तरफ से डालना है। तो देखिए रनर भी डल चुका है। अब यहाँ पे मैं जो भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर लूँगी। कट करने के बाद 2 इंच का मैं मार्क लगा रही हूँ जीप की तरफ से और उसके बाद सबसे ऊपर जाऊंगी, ऊपर भी 2 इंच पे मार्क लगाऊंगी और लाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो और साइड से 2.5-2.5 इंच पे मार्क लगाते हुए लाइन को आप ड्रॉ कर लीजिए। तो देखिए मार्क लग चुका है। अब यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लूँगी और दोनों तरफ से इसी तरह 2.5-2.5 इंच पे मार्क लगाते हुए लाइन को ड्रॉ कर लीजिए। बहुत ही जल्दी और आसान तरीके से बनने वाला ये ट्रेवल बैग है। तो फ्रेंड्स आप लोग प्लीज़ पूरा देखें, तो पूरा भी देखें और फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ से मैं हाफ इंच कम की हूँ, यानी 1.5 इंच पे मैं मार्क लगाई हूँ। अब यहाँ पे मैं रेडीमेड स्ट्रिप ली हूँ, आप चाहे तो कपड़े से बना सकते हैं।
और यहाँ लाइन के बीच में रखते हुए मैं इसमें पिनअप कर लूँगी और यहाँ से 14 इंच की साइड रखते हुए पिनअप करके इसमें मैं स्टिच लगा लूँगी। तो देखिए स्टिच हो चुका है। यहाँ पे मैं दो क्विल्टेड पीस लूँगी। इसका मेजरमेंट है 9.5 बाई 8 इंच, दोनों सेम मेजरमेंट के हैं। तो अब जीप लूँगी और इस पर स्टिच करते हुए दोनों में टॉप स्टिच लगा लूँगी। तो देखिए टॉप स्टिच हो चुका है। एक और क्विल्टेड पीस लूँगी जिसका मेजरमेंट है 2.5 इंच बाई 10 इंच। अब इसे बीच से मैं मार्क लगाऊंगी और इसे कट कर लूँगी। तो देखिए कट कर रही हूँ इसे और कट करने के बाद मैं जहाँ पे जीप ज्वाइंट की थी छोटा वाला पार्ट में, उसी जीप के ऊपर रखते हुए मैं इसे स्टिच कर लूँगी और स्टिच करने के बाद मैं टॉप स्टिच कर लूँगी। इसका फाइनल मेजरमेंट 9.5 बाई 9.5 रेडी होकर आया है। यहाँ पे मेन पार्ट लूँगी और दोनों साइडों को ज्वाइंट करते हुए स्टिच कर लूँगी। स्टिच करने के बाद मैं टॉप स्टिच कर लूँगी और जहाँ से ज्वाइंट की हूँ वहाँ से 9.5 इंच पे मार्क लगाऊंगी और मार्क लगाते हुए दोनों को मिलाते हुए मैं फोल्ड कर लूँगी और वहाँ दोनों तरफ से इसी तरह से मैं मार्क लगाऊंगी और फोल्ड करके मैं वहाँ से सेंटर पॉइंट दे दूँगी। उसके बाद फिर इस साइड से भी सेंटर पॉइंट निकाल के कट लगा लूँगी। अब मैं यहाँ छोटा वाला पार्ट लूँगी और उसी के मेजरमेंट से एक फैब्रिक लूँगी और फैब्रिक पे ये छोटा वाला पार्ट को रखते हुए चारों तरफ से स्टिच कर लूँगी। तो देखिए पैकेट बनकर रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे फोल्ड कर लूँगी और बीच सेंटर में मैं कट कर लूँगी। तो दोनों मैं ऐसे ही कट लगाऊंगी फोल्ड करते हुए। अब यहाँ पे मेन पार्ट लूँगी और जहाँ पे मैं कट लगाई हूँ तो कट से कट को मिलाते हुए मैं इसमें पिन अप कर लूँगी और दोनों पैकेट को इसी तरह से मैं पिन अप करूँगी। तो जहाँ पे मेन पार्ट में जीप है तो छोटा वाला पार्ट भी जीप उसी तरह होना चाहिए। और देखिए यहाँ पे मैं सारे में पिन अप कर ली हूँ और चारों तरफ इस पे सिलाई करूँगी। और यहाँ पे भी दूसरा पैकेट में यहाँ पे लगाऊंगी साइड में। तो देखिए यहाँ पे पिन अप कर रही हूँ और पिन अप करने के बाद देखिए कट को कट से मिलाई और उसके बाद पिन अप कर ली और चारों तरफ से स्टिच कर लूँगी।
तो स्टिच हो चुका है। अब यहाँ पे मैं पाइपिंग से फिनिश कर ली हूँ और यहाँ पे मैं अब सीधा करूँगी। तो देखिए सीधा करने के बाद अच्छे से कॉर्नर को निकाल लीजिए। तो मेरा बैग रेडी हो चुका फ्रेंड्स। तो अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फुल वॉच करने के लिए thank you. तो देखिए कितनी जल्दी बनकर रेडी हो चुका और बहुत ही आसान तरीके से रेडी हुआ है फ्रेंड्स। जिनको नहीं भी बैग बनाने आएगा ना वो भी ये बैग को रेडी कर सकते हैं, ज़्यादा टफ नहीं है इसे बनाना। तो फुल वॉच के लिए thank.